सब्सक्राइब आज शोड़ों में हम बात करने वाले हैं about the all new 2022 TVS Apache RTR 162V के बारे में latest launch है, मेरे नाम है संगीत करना, आप देखरें Throttle 98, let's start this amazing video, सबसे पहले हम बात करें, overall look के बारे में हापर bike के बारे में, तो look में हापर कोई भी change आपको देखने को नहीं मिलता है, वहीं स खड़िये मेरा पास ये bike and this is the Apache RTR 162V, यहां पर आप देख सकते हैं, RTR 160 लिखा है और ये 2V engine वाला variant है, because इसके अंदर आपको यहां पर old look वाला headlight cluster देखने को मिलता है, और कुछ इस प्रकार की ये proper bike देखने को मिलती है, definitely बहुत muscular, एक bold look आता है इस bike का, and यहां पर white color के decent यहां पर look आपको bike के अंदर देखने को मिलता है, यहां पर specifications के साथ स्टार्ट करते हैं, पहले हम यहां बात कर लेते हैं, तो कुछ इस प्रकार के आपको यहां पर tire देखने को मिलने वाले, tubeless tires आपको इस bike के अंदर देखने को मिलते है, and overall हम बात करें, तो tire section जो है लग ABS देखने को मिलता है, इस bike के साथ, super motor, यहां पर आप देख सेते हैं, super motor ABS यहां पर लिखा हुआ है, and overall जिस bike की braking है, city के साब से बहुत ही perfect आपको देखने को मिलती है, यहां पर बात करें, headlight cluster को इस प्रकार का देखने को मिलता है, halogen headlight cluster आती है, यहां पर कुछ इस प्रका आपको ग्राफिक्स देखने को मिलता है, gray, red और white के अंदर, black के अंदर painted है, यहां पर TVS को लोगो जो है, instrument cluster में आपको इस पर दिखायता हूँ, analog plus digital instrument cluster का एक combination देखने को मिलता है, कुछ इस प्रकार का आता है, यहां पर TVS racing भी लिका हुआ है, यहां पर आप देख सेते है प्रॉपर हर एक notification, हर एक information आपको बाइक के अंदर देखने को मिल जाती है, handlebars की बात करें, at the left यहां आई-beam, low beam indicator, horn, pass button, right side आपको देखने को मिलता है, kill switch, ignition switch, यहां पर आप देख सेते हैं, ignition switch है, 12 liter का यह fuel tank आता है, इस बाइक का अगर हम बात करें, and overall यहां पर जो engine है, 160cc काटिगरी का यह engine आता है, कुछ इस प्रकार का आपको यहां पर design देखने को मिलता है, engine का 5 gear इस बाइक के अंदर आते है, heat बिल्कुल नहीं करता है, engine काफी smooth, काफी decent, refined engine है, city के हिसाब से बहुत perfect यह bike है, TVS Racing यहां पर आपको badging देखने को मिल जाएगी, यहां पर आप देख सकते हैं, Apache यहां पर लिखा हुआ है, around all किस कुछ इस प्रकार का आपको side exhaust देखने को मिलता है, RTR यहां पर आप बैजिंग देख सकते हैं, यहां पर जो heat shield है, उस क्यों पर लिखी हुई है, यहां पर इस bike के अंदर आपको dual suspension setup देखने को मिलेगा, one at the right and one at the left, आप सकते हैं, dual suspension setup है, rear के अंदर इस bike में, आपको disc brake देखने को मिलता है, बट इस bike के अंदर drum brake वाला भी option आता है, यहां पर हम बात करें, इस bike के on road price के बारे में, तो 1,40,000 रुपीज इस bike का on road price आपको देखने को मिलता है, 1,40,000 रुपे, इस bike on road price आता है, यहां पर मैं जैब सकते हैं, बहुत ही नॉमिनल है, 1,500 रुपे में, बहुत ही आती है, यहां पर मेंटेन करना बहुत ही एजी है, अगर हम यहां पर एकनोमी की बात करें, फ्यूल एकनोमी की तो लगभग यह बाइक आपको एजली 45 km पर लीटर से जादा का मैलेज बहुत ही देए है, तो यह आपको रीयर में ग्राब बार्स देखने को मलते हैं, साइड में, अगर कोई भी यहां पर एक साइड पार करके बेठना चाहते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार कियाते हैं, यहां पर कॉलिटी की बात करूं, TBS मेरे एक ऐसी कंपनी जिस पर आप रिला इसके पार्ट्स भी जो हैं बहुत डियूरेबल आते हैं, वरल यह बाइक भी काफी दा डियूरेबल आती है, यहां पर सस्पेंशन सेटप की बात करें, काफी डीसन सेटप आपको देखने को मिलेंगे, अब डेफिनेटली इस बाइक को एक सिटी से दूसे सिटी जाने के यह भी यूस कर सकते हो, जो इस बाइक की पावर है, इस बाइक का जो एक तॉर्क है, जो हम बात करेंगे, अपको देखने को मिलेगा, एक काफी डीसेंट अमाट का देखने को मलता है, ओरल कुछ इस प्रकार के आती है, TBS, APACHE, RTR, 160, 2V, 1,40,000 रुपीज इस दॉन रुप आपसों के लिडियो में, थैंक्स विए में पावडे, सी यू नेक्स ने में एक शूट, तिल दान, बी हपी इन वाइट सेफ, बबाई